सो जय हिंद दोस्तों, वेलकम बैक। तो गाइस रिसेंटली मैंने कई सारी वीडियोस बनाई है Windows 11 24H2 version पे, और हर एक वीडियोस में आप में से कई सारे लोगों के कमेंट आए कि सर मुझे यहाँ पे 24H2 का update नहीं आ रहा है, क्यों नहीं आ रहा है। तो पहले आप यहाँ पे रीज़न सुन लो, उसके बाद मैं आपको एक ऐसा तरीका बताऊंगा जिसे इनेबल करते ही आपको 24H2 का update आ जाएगा और आसानी से आप अपग्रेड कर पाओगे नए वर्जन पे। तो रीज़न गाइज ये है कि जब भी कोई नया वर्जन आता है, कोई नया update आता है लाइक 22, 23, 24, तो कोई ना कोई तरह का बग ज़रूर होता है। और इस वाले वर्जन में भी कुछ बग्स है यहाँ पे, लाइक जब भी आप विंडोज़ अपडेट क्लीनअप वाली फाइल को डिलीट करते हो तो वो डिलीट नहीं होता है। कई सारे लोगों को ब्लू स्क्रीन भी आ रहा था, कई लोगों को प्रॉब्लम आ रही है जब भी वो एस एफ सी की कमांड को रन करते हैं तो वो यहाँ पे हमेशा एरर देता है। तो ऐसी कुछ प्रॉब्लम थी जिसकी वजह से Microsoft ने इस फिलहाल update को यहाँ पे होल्ड करके रखा है सारे यूज़र्स के लिए। और वो खुद यहाँ पे कह रहे हैं कि पहले हम यहाँ पे इस update पे काम कर रहे हैं, इन बग पे काम कर रहे हैं, और जैसे ये फिक्स हो जाएगा तो फिलहाल हम यहाँ पे फाइनल update रिलीज़ करेंगे। लेकिन अभी भी फिलहाल कई सारे यूज़र इस नए वर्जन को यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं और इन्जॉय भी कर रहे हैं। अगर आप भी चाहते हो कि नहीं मुझे ये update चाहिए तो आप इस सिंपल ट्रिक को यहाँ पे अप्लाई करो और आपको भी update अवेलेबल हो जाएगा। तो चलिए without any further delay start करते हैं और देखते हैं कि इस update को आपको भी कैसे यहाँ पे एंजॉय करना है। ओके गाइस, तो फाइनली मैं यहाँ पे Windows 11 पे आ चुका हूँ और मेरा ये जो वर्जन है ये 23H2 है। मैं आपको करके भी दिखा देता हूँ। तो मैं विंडोज सर्च पे क्लिक करूँगा, टाइप करूँगा विनवर W I N V R और एंटर कराएंगे। तो ये देखिए 23H2 ये वर्जन है मेरा, और इसी को यहाँ पे मुझे update करना है, अपग्रेड करना है नए वर्जन में जो कि है 24H2। लेकिन जैसा बताया मैंने कि प्रॉब्लम ये है कि जब भी हम update वाले ऑप्शन पे चेक करते हैं तो हमें किसी भी तरह का नया update देखने को नहीं मिल रहा है 24H2 का। तो सबसे पहले आपको अश्योर क्या करना है कि अगर कोई भी पुराना आपका update पेंडिंग है तो पहले आप उसे यहाँ पे update करो। उसके लिए अपनी सेटिंग्स को ओपन करिए, लेफ्ट हैंड मेन्यू ऑप्शन से विंडोज़ update पे आपको क्लिक करना है और इधर मोर ऑप्शन में ये जो कह रहा है get the latest update as soon as possible, इसको यहाँ पे आपको ज़रूर से इनेबल करके रखना है। इनेबल करने के बाद चेक फॉर update पे आप क्लिक करो और वेट करो जब तक यहाँ पे आपको शो ना करे कोई पुराना update. जैसे मेरे एंड पे देखो यहाँ पे ऑलरेडी मुझे शो कर रहा है कई सारे update हैं, तो यहाँ पे हम सबको पहले update करेंगे और उसके बाद यहाँ पे हम ट्रिक को अप्लाई करेंगे। क्लियर? तो चलिए हम यहाँ पे फटाफट इसको डाउनलोड और इंस्टॉल कर लेते हैं सारे पुराने update को। ओके गाइस, तो फाइनली सारा update यहाँ पे कंप्लीट हो गया है। सिस्टम को भी मैंने यहाँ पे रीस्टार्ट कर लिया है। अब रीस्टार्ट करने के बाद दोबारा से हम यहाँ पे सेटिंग्स को ओपन करेंगे, विंडोज़ update में जाएंगे और रीट्राई पे करेंगे ताकि और भी कोई अगर update है तो वो भी हमारा यहाँ पे update हो जाए।
एंड देखो हमें यहाँ पे एक और अपडेट मिल रहा है जो कि है Microsoft डिफेंडर का, तो इसको भी यहाँ पे हम अपडेट कर लेते हैं। और अब अपडेट करने के बाद गाइस ट्रिक में आपको करना क्या है, अपने विंडोज सर्च पे आप क्लिक करो और यहाँ पे टाइप करना है G P edit group policy editor, यहाँ टाइप कर सकते हो। और सजेशन में यहाँ पे एडिट ग्रुप पॉलिसी पे आप क्लिक करना और इस तरह का देखिए ग्रुप पॉलिसी एडिटर ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड में कंप्यूटर कॉन्फ़िगरेशन के नीचे मिलेगा एडमिनिस्ट्रेटिव टेम्पलेट, इस पे आप क्लिक करो। फिर राइट साइड में विंडोज़ कंपोनेंट पे आपको क्लिक करना है और विंडोज़ कंपोनेंट में बिल्कुल नीचे आने पे आपको मिलेगा विंडोज़ अपडेट, इस पे आप डबल क्लिक करो। Manage update offered from Windows update, इस वाले फोल्डर पे आपको क्लिक करना है। एंड इसके बाद मिलेगा select the target feature update version, इस पे आप डबल क्लिक करो और एक नया बॉक्स ओपन होगा। तो ये बेसिकली सिलेक्टेड होगा not configured पे, इसको आपको इनेबल करना है। और नीचे कह रहा है which product version would you like to receive feature update, तो यहाँ पे आपको टाइप करना है Windows 11, तो विंडोज़ टाइप करिए, स्पेस दीजिए, 11 टाइप करिए और target version for feature update पे आपको टाइप करना है 24H2, क्योंकि हमें इसी का अपडेट यहाँ पे चाहिए। तो बस काम खत्म, अप्लाई और ओके पे क्लिक करिए। अब अपने सिस्टम को यहाँ पे आपको रीस्टार्ट करना है और रीस्टार्ट करने के बाद अब आप देखोगे कि आपको जब अपडेट पे आप क्लिक करोगे तो 24H2 का अपडेट आपको देखने को मिल जाएगा। तो चलिए मैं फटाफट यहाँ पे रीस्टार्ट कर लेता हूँ डिवाइस को। अच्छा गाइस, मान लो कि अगर आपके एंड पे ग्रुप पॉलिसी एडिटर ओपन नहीं होता है, आप Windows 11 का होम एडिशन यूज़ कर रहे हो, तो मैंने उस पर ऑलरेडी वीडियो बनाया है कि आपको कैसे इनेबल करना है ग्रुप पॉलिसी एडिटर को अपने पुराने Windows 11 होम वर्जन में। ठीक है, तो सिस्टम भी हमारा यहाँ पे देखो रीस्टार्ट हो रहा है और रीस्टार्ट होने के बाद मैं अब आपको यहाँ पे दिखाता हूँ कि किस तरह से ट्रिक हमारी यहाँ पे काम कर रही है। तो चलिए दोबारा से सेटिंग्स को ओपन कर लेते हैं। राइट क्लिक करेंगे विंडोज़ आइकन पे, सेटिंग्स को ओपन करेंगे, विंडोज़ अपडेट में जाते हैं और दोबारा से चेक फॉर अपडेट पे क्लिक करेंगे। अच्छा, यहाँ पे आप एक चीज़ नोटिस करना कि गेट द लेटेस्ट अपडेट वाला अब ऑप्शन यहाँ पे ऑन तो है, लेकिन ये ग्रेड आउट हो गया है, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। मेरे लिए इंपॉर्टेंट क्या है कि ये ट्रिक काम करती है कि नहीं, हमें अपडेट नया देखने को मिलता है कि नहीं मिलता है। एंड बूम गाइस, तो अब आप देख लो यहाँ पे हमें Windows 11 वर्जन 24H2 का अपडेट आ गया है और ये डाउनलोड होना भी स्टार्ट हो गया है। तो चलिए अब देखते हैं कि ये प्रॉपर यहाँ पे डाउनलोड और इंस्टॉल हो पाता है कि नहीं हो पाता है। तो चलिए अब हम वेट करते हैं जब तक कि हमारा यहाँ पे प्रॉपर यहाँ पे Windows 11 वर्जन 24H2 download और इंस्टॉल ना हो जाए। <clears throat> और फाइनली इस तरह का डेस्कटॉप अब आपको देखने को मिलेगा। एंड कॉन्ग्रेचुलेशंस, अब आप अपग्रेड कर पाए हैं आसानी से वर्जन 24H2 में। तो मैं आपको चेक करके भी दिखा देता हूँ। दोबारा टाइप करेंगे विनवा और एंटर कराएंगे तो ये देखिए वर्जन 24H2 पे हमारा ये कन्वर्ट हो चुका है, राइट। तो ये बड़ी आसान सी ट्रिक है गाइस जो आप अप्लाई कर सकते हो अपने पुराने एडिशन को नए एडिशन में अपग्रेड करने के लिए, इन केस अगर आपको अपडेट यहाँ पे नॉर्मल तरीके से नहीं आ रहा है। अच्छा गाइस, अब मान लो कि आपने यहाँ पे अपडेट कर लिया है और बाद में आपको लगता है कि नहीं यार वाकई में इस अपडेट में अभी प्रॉब्लम थी जो मैंने यहाँ पे ऑलरेडी अपडेट कर लिया है, तो अभी भी आपके पास 10 दिन का टाइम है, आप रोल बैक कर सकते हो अपने पुराने वर्जन में 23H2 में या जिससे भी आपने यहाँ पे अपग्रेड किया है। और इसके लिए आपको क्या करना है, अपने विंडोज़ की सेटिंग्स को ओपन करिए, विंडोज़ अपडेट वाले सेक्शन में जाइए, नीचे आने पे आपको रिकवरी वाला ऑप्शन मिलता है एडवांस सेक्शन में, इस पर आप क्लिक करो और देखो यहाँ पे एक रोल बैक वाला ऑप्शन, गो बैक वाला जो ऑप्शन होता है वो यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो बेसिकली 10 दिन के अंदर आप यहाँ पे रोल बैक कर पाओगे अपने पुराने वाले वर्जन में। तो अगर आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो ये भी एक आपके पास ऑप्शन है। तो बस यहाँ पे गो बैक वाले ऑप्शन पे आप क्लिक करो और अपने पुराने वर्जन पे आप यहाँ पे डाउनग्रेड कर पाएंगे। सो दैट्स ऑल गाइज, आज की इस छोटी सी वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको कोई एडिशनल इन्फॉर्मेशन चाहिए, आ, कोई नई क्वेरी है तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। And please guys make sure video को लाइक सब्सक्राइब करना मत भूलना यार, यही मोटिवेशन मुझे मोटिवेट करता है आपके लिए और अच्छी यूजफुल वीडियोस लाने के लिए। और अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, till then take care, bye bye.